elvish yadav के साथ Kirti थी या नहीं थी। हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग? तो गाइस आज मैं वीडियो बनाऊंगा। बहुत से आपके क्वेश्चंस आए थे मेरे पास इंस्टाग्राम पे, मैंने एक स्टोरी डाली थी कि नेक्स्ट वीडियो के लिए मेरे को कुछ क्वेश्चंस बताओ, जो जो आप सबको पूछने हैं, जो जो आपके दिमाग में है क्वेश्चंस, उन क्वेश्चंस के ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा नेक्स्ट। तो ये मैंने दूसरे फ़ोन में स्क्रीनशॉट ले लिया और जो मेरा मेन फ़ोन है उसमें वीडियो बन रही है। तो अब मैं आपको आपके क्वेश्चंस के रिप्लाई दूंगा। और भाई एक चीज़ और मेरे को आप सबको बतानी है, बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि Kirti जो है, जो elvish की फ्रेंड थी, वो LONDON में थी, मैंने उन्हें देखा था और मैंने उनका सीन कट कर दिया। तो ये सब मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि वो क्या है। और भाई कुछ लोगों ने भाई इंस्टाग्राम पे मेरी वीडियो शेयर करी है, मतलब मेरी रील पे खुद तीन लाख व्यू हैं और उन बंदों ने शेयर करी है। एक दो मैंने देखी उन क्रिएटर्स की वीडियो, मतलब उनके सिर्फ दो सौ तीन सौ फॉलोअर्स हैं और उन्होंने मेरी वीडियो जो मैंने बनाई थी elvish yadav की, उसने वो शेयर करी इंस्टाग्राम पे एज अ रील और उस पर मिलियन प्लस व्यूज हैं and five six thousand plus shares हैं उस वीडियो पे, मतलब शेयर करा भाई इतना सारा। जब वो मिल जाएगा तब ज़्यादा शूट करूंगा, ठीक है सारा। तो इस वीडियो में मैं आज राज खोलूंगा कि वो LONDON में मेरे साथ Kirti थी या नहीं थी, मतलब मैंने देखा था या नहीं देखा था, elvish yadav के साथ Kirti थी या नहीं थी, तो वो सब मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। पहले कुछ बाकी के क्वेश्चंस ले लेते हैं, ठीक है, एट द एंड या फिर in middle of the video कहीं पे बताऊंगा मैं, तो इसलिए वीडियो को बिल्कुल कंटिन्यू देखना, ठीक है। तो सबसे पहली सबसे पहली बात भाई, हम आज का एक क्वेश्चन सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंट्रो तो देख लो जरा। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या आता है गाइस? सबसे पहला है ये question, what to do if student didn't get decision on visa application and last enrolment has gone also. मतलब जैसे मान लो गाइस, अब आपको यूनिवर्सिटी बोलती है कि भाई आपको बारह सितंबर से पहले पहले ही यूके में आना है, बट आपका वीज़ा अभी तक आया नहीं क्योंकि आपका वीज़ा लेट हो गया है और आपको यूनिवर्सिटी ने बोला बारह से पहले पहले आ जाओ, आपकी डेडलाइन ये है। तो गाइस उसमें आपको क्या करना है, यूनिवर्सिटी को ईमेल डाल के बोलो कि भाई मेरा अभी तक वीज़ा नहीं आया है, और उनको प्रॉपर उनके वीज़ा डिपार्टमेंट में ईमेल करो, उनके जो नॉर्मल रजिस्ट्री डिपार्टमेंट होता है उन सब में प्रॉपर, मतलब चार पांच आउटलुक पे ना, या आउटलुक तो नहीं होगा आपका इंडिया में, नॉर्मल जीमेल पे ही चार पांच ईमेल सिलेक्ट करके कार्बन कॉपी जो होता है ऑप्शन उस पर सिलेक्ट करके सबको ईमेल कर दो भाई यूनिवर्सिटी में कि मेरा अभी तक वीज़ा नहीं आया, ये ये प्रॉब्लम है, तो मैं वेट कर रहा हूँ। तो वो एक्सेप्ट कर लेते हैं गाइस, क्योंकि मैं भी खुद, मेरा सितंबर इनटेक था और मैं नवंबर के अंदर यूके आया था। उस वक्त तो चलो कोविड चल रहा था, प्रॉब्लम्स थी, बट अभी भी कुछ कुछ बहुत से लोग जो अभी आए हैं अक्टूबर के अंदर जिनका सितंबर इनटेक था, तो आ जाते हैं लोग ऐसे। बट आपको यूनिवर्सिटी को पहले बताना पड़ता है और एक वैलिड रीज़न देना पड़ता है। अगर आपकी मेडिकल कंडीशन है तो उसका लेटर, वीज़ा है तो उसका जो भी प्रूफ, वो यूनिवर्सिटी वाले आपको अपने आप बता देंगे, उनको ईमेल पूछो।
फिर आता है work visa total cost, please reply. <laughs> भाई वर्क वीज़ा की कॉस्ट इससे रिलेटेड भाई मैं आपको इंस्टाग्राम पे बताऊंगा। मेरे को इंस्टाग्राम पे यहाँ पे मेरी आईडी दिख रही होगी, इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो करो और मुझे मैसेज करो, बता दूंगा मैं सब कुछ वर्क वीज़ा से रिलेटेड, ठीक है। क्या क्या सिस्टम है, सिस्टम देख लो, सिस्टम सिस्टम कर रहा हूँ मैं अभी। How can a bachelor arrange next two semester fees, मतलब बैचलर स्टूडेंट आगे की फीस कैसे निकाले। देखो गाइज, मैंने एक वीडियो भी बनाई है बैचलर स्टूडेंट के साथ, नाम उसका था प्रभात, पूरा नाम छोड़ो क्या बताना, मैं आपको फिर भी बता देता हूँ। मान लो आप सितंबर में आते हो भाई, बैचलर स्टूडेंट हो, सितंबर से लेकर नवंबर तक आपकी पढ़ाई होती है, दिसंबर में भाई आप फुल टाइम वर्क कर सकते हो, तब तक आप ट्वेंटी आवर्स वीक में वर्क करो, दिसंबर में फुल टाइम वर्क कर सकते हो। Then after April, अप्रैल के बाद आपका फुल टाइम वर्क स्टार्ट हो जाता है, आपके टेन अप्रैल तक आपके पेपर खत्म हो जाते हैं। तो दस अप्रैल मतलब अप्रैल का हाफ मंथ, मई जून जुलाई अगस्त, ये फोर मंथ्स, और सितंबर का हाफ मंथ और अप्रैल का हाफ मंथ, टोटल पांच महीनों का आपको फुल टाइम वर्क मिलता है। चालीस पचास साठ घंटे वर्क करो आराम से गाइस, फुल टाइम दस बारह पाउंड घंटे पे आराम से गाइस आपकी पूरी फीस निकल जाएगी यार। एक सेमेस्टर की तो आपकी आराम से निकलेगी, दो सेमेस्टर की बल्कि आराम से आप वर्क कर सकते हो यार, कोई दिक्कत नहीं आती बैचलर वालों को। बाकी और किसी को फिर भी कोई हेल्प चाहिए तो मेरे को इंस्टा पे डीएम करो, बता दूंगा क्या सिस्टम है। आज भी मैंने दो स्टूडेंट्स की हेल्प करी, वो एक था LONDON में, उसका मैं नाम भूल गया, और एक थी ईस्ट हैम में, ईस्ट हैम ईस्ट LONDON बताया उसने, हाँ। तो कह रहे हैं कि भाई हमको जॉब नहीं मिल रही, दोनों का अलग अलग मैंने कॉल पे बात करी। पहले वो कह रहे हैं भाई अर्जेंट है कॉल पे बात करो, मैंने कहा यार कॉल नहीं कर सकता, आप मेरे को मैसेज करो। बेचारा गाइस इतना परेशान, उसने पहले मेरे को वॉइस मेल्स भेजी, वॉइस नोट्स जो होते हैं ना इंस्टा पे, उसने मुझे बोला यार भाई मैं ट्वेंटी नाइन सितंबर को यूके में लैंड हुआ था और मेरे को अभी तक घर नहीं मिला। और पहले तो वो कह रहा कि मैं साउथ हॉल के आसपास ही रह रहा था, दस बंदे एक रूम के अंदर, नहीं चार बंदे एक रूम में रह रहे थे और पूरी एकोमोडेशन में टोटल दस बंदे रह रहे थे। तो उनके साथ वो शेयरिंग में रहा, ट्वेंटी पाउंड्स पर नाइट उसने उन्हें पे किया। एंड then वो टेन डेज बाद एक घर में अभी शिफ्ट हुआ है, जिस स्टूडियो रूम है जिसके अंदर मतलब एक रूम होता है उसी के अंदर किचन बाथरूम दे देते हैं और तीन बेड उसमें लगे हुए हैं। कह रहा अभी मैं उसका खाली एक रूम का जिसको तीन बंदे शेयर कर रहे हैं उसका वो चार सौ पाउंड किराया दे रहा है। तो कह रहा ब्रदर मुझे अभी तक जॉब नहीं मिली, आपको टू थाउजेंड ट्वेंटी वन से मैं फॉलो करता हूँ। अब मैं आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं कर रहा, छोड़ो, बट मेरे को उसका मैसेज आया था तो मैंने उसको थोड़ा बहुत बताया आज कि भाई कैसे जॉब ढूंढनी है, क्या करना है। बहुत बेचारा परेशान लग रहा था आवाज से। ऐसे मिल जाती है यार जॉब गाइस, आप भी सर्च करो, जाओ आसपास आपके वहाँ पे ऑफ लाइसेंसेज होते हैं, इंडियन टेक अवेज होते हैं, फिश एंड चिप्स होते हैं और बहुत सारे यार वो होते हैं। कहीं पे भी जाओ उनको बोलो भाई मेरे को पाँच दस घंटे के लिए जॉब दे दो, नाइट शिफ्ट ही दे दो, रख लेता है यार हर कोई मिनिमम सैलरी पे। वो यहाँ पे नहीं बता सकता मैं, बाकी इंस्टाग्राम पे मुझसे पूछो मैं आपको बताऊंगा। इंस्टाग्राम आईडी दिख रही होगी, चेक कर लो।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। elvish का सीन क्या है? elvish का सीन अभी बताता हूँ, बस एक दो क्वेश्चंस के और आंसर आपको दे दूँ। How to get PR in UK after studies, सबसे आसान तरीका है भाई वर्क परमिट। देखो मैं आपको दो तीन तरीके बताता हूँ। देखो यार, अगर आप किसी लड़की से भी शादी करते हो ना यार, ब्रिटिशर से, उसके साथ भी आपको पाँच से दस साल रहना पड़ता है, ठीक है। और कोई भी रूट पे आप जाओगे ना यार, टेन ईयर रूट पे भी जाओगे आप, टेन ईयर वीजा रूट, उसमें भी आपको दस साल रहना पड़ता है। सबसे आसान तरीका पता है क्या है यार? सबसे आसान, मास्टर्स पे आओ, ठीक है, मास्टर्स स्टडी करो, एक साल की डिग्री होती है, दो साल का पीएसडब्ल्यू लो, मास्टर्स के पैसे निकल गए आपके, एक साल में आराम से आप निकाल लोगे। दूसरे साल आप वर्क परमिट के लिए जुगाड़ करो, वर्क परमिट ले लो, ठीक है। पाँच साल का आपको सीधा वर्क परमिट मिलेगा मैक्सिमम। अगर आपके पास पैसा पहले ही मास्टर्स में ही अरेंज हो जाता है तो मास्टर्स एक साल की और पाँच साल का वर्क परमिट, छह साल में आपको यूके में पीआर मिल जाएगी। कोई भी नहीं रोक सकता यार, प्रॉपर गवर्नमेंट की साइट पे मेंशनड है, पाँच साल वर्क परमिट के बाद आपको पीआर, आप पीआर के लिए अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपके साथ डिपेंडेंट्स हैं, आपके हस्बैंड या वाइफ, आपके बच्चे, तो एक ही मतलब पाँच साल के अंदर चार बंदों को पीआर मिल जाएगी। देख लो, ऐसा सिस्टम है। बाकी आपके ऊपर है क्या करना है। वर्क वीजा जो है सबसे बेस्ट ऑप्शन है पीआर के लिए, इससे बेस्ट कोई ऑप्शन नहीं है वर्क वीजा के अलावा। सही बात बताऊं आपको गाइस तो। ब्रदर कोई एजेंसीज बताओ साउथ हॉल में जहां मैं रजिस्टर कर सकूं या नियर बाय जॉब देते हो। यार साउथ हॉल में सबसे पहले तो बहुत सारे इंडियन स्टोर्स हैं, टेकअवेज हैं, हर जगह वो आपको कहीं ना कहीं जॉब दे देंगे। उनको बोलो भाई हमको जॉब पे रख लो, कैसे भी किसी भी तरीके की जॉब वो आपको बोलो उन्हें कि भाई हमको किसी भी तरीके की जॉब दे दो, हम आपके साथ काम करने को रेडी हैं, दे देंगे यार वो आपको। मतलब ना जॉब चार पांच बार जाओगे ना उनके पास, बार बार उनके पास जाओगे, वो हंड्रेड परसेंट आपको जॉब देंगे। नहीं तो आसपास डिफरेंट एजेंसीज हैं, गूगल पे सर्च करो job recruitment agencies near me, वो भी आपको गाइज जॉब दे देंगे। बट वो फुल टाइम दे रहे हैं आजकल, वो मैं मानता हूँ। बट गाइज ऑफ लाइसेंसेस वगैरह, टेक अवेज वगैरह पे ना हंड्रेड परसेंट मिलती है यार जॉब। एक नहीं देगा दूसरा देगा, क्योंकि उनको जरूरत होती है, क्योंकि बार बार ना लोग छोड़ के जाते हैं उनसे, क्योंकि थोड़ा टफ काम होता है। बट अगर आपको अभी जॉब की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो थोड़ा बहुत टफ काम तो करना पड़ेगा गाइस। वो क्लीनिंग वगैरह कराते हैं, तो कुछ स्टूडेंट्स बेचारे हैं वो कहते हैं भाई हम कुछ भी कर लेंगे, तो भाई वहाँ पर जाके पूछो, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स छूटते हैं, जाते हैं छोड़ के, क्योंकि कुछ टाइम बाद उनका सर्कल तैयार हो जाता है वहाँ पे ना, तो वो उससे बेटर ऑप्शन की तरफ जाते हैं। इसलिए आपको भी शुरुआत में अगर नहीं मिल रही तो थोड़ी नीची जॉब पकड़ो, उसके बाद आपका भी थोड़ा सर्कल बनेगा तो आपको भी मिल जाएगी अच्छी job guys, hundred percent. Tell something about Coventry's London campus. यार कोवेंट्री का LONDON कैंपस तो मैंने सुना है बहुत छोटा है, एक दो बिल्डिंग ही है वहाँ पे बस, बाकी कैंपस यार अपने को यूनिवर्सिटी में क्या यार, यूनिवर्सिटी में जाओ, पढ़ाई करो, डिग्री लो, काम खत्म यार, इतना ही काम होता है यूनिवर्सिटी में यार। और कोई क्या किसी को यार फोटो के लिए थोड़ी जाना होता है यार कैंपस। अपना बस क्वालिटी ऑफ एजुकेशन कहते हैं भाई, यूके के अंदर क्वालिटी एजुकेशन है, पूरे वर्ल्ड वाइड रिकॉग्निशन है डिग्री की। भाई कोई भी यूनिवर्सिटी हो, मेरे को नहीं फ़र्क पड़ता कि भाई कौन सी यूनिवर्सिटी हो। मेरे को पहले फ़र्क पड़ता था जब मैं इंडिया में था कि भाई इसकी रैंकिंग टॉप हंड्रेड है, इसकी रैंकिंग टॉप ट्वेंटी है, इसकी रैंकिंग टॉप वन थाउजेंड है। बट अब मेरे को नहीं लगता यार, कोई भी यूनिवर्सिटी आए ले लो, जहाँ पे दस बारह हज़ार पाउंड, पंद्रह हज़ार पाउंड फीस हो, आके आपको जॉब, अगर आपकी स्किल्स अच्छी हैं, आपका एक्सपीरियंस अच्छा है इंडिया में और आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस अच्छा है, तो आपको भाई आराम से चालीस पचास हज़ार, पचास साठ हज़ार पाउंड तक की जॉब मिल जाएगी एनुअल सैलरी में। आइल्स पर छः बैंड पर कौन सी यूनिवर्सिटी एक्सेप्ट एक्सेप्ट करती है एमबीए के लिए? छः बैंड में तो यार बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं, कोवेंट्री में ही कर लो, कोवेंट्री भी करती है, हर्टफोर्डशायर है, सारी है यार जो जो एमबीए का प्रोग्राम है। भाई मेरे को हर कोर्स के बारे में तो नहीं पता, बट छः बैंड यूके के लिए इनफ है, छः बैंड में हो जाता है। साढ़े पाँच बैंड में भी यार लोगों ने किया है यार यूके में एडमिशन, तो छः बैंड तो फिर बहुत ज़्यादा है। बस दो तीन क्वेश्चन और लेते हैं यार, पचास क्वेश्चन आए हुए हैं मेरे पास। इन्वेस्टमेंट इन शेयर्स, भाई मैं कोई शेयर में इन्वेस्ट नहीं करता, पहले किया था यार, यार लालच हो जाता है यार। देखो मैंने पता है एक बार इन्वेस्टमेंट करी थी, दो तीन लाख रुपए बना लिए थे मैंने इन्वेस्टमेंट करके, फिर उसके बाद मैंने सारे लगा दिए, फिर वो सारे जीरो हो गए। मैं लगा के सो जाता हूँ एक्चुअली ना, कि या तो बहुत ऊपर चला जाएगा या तो बहुत डाउन चला जाएगा, तो वो डाउन चले गए थे, इसलिए मैं दिमाग से नहीं खेलता, किस्मत से खेलता हूँ। छोड़ो अब यार, मैं स्टॉक मार्केट करता वरता नहीं हूँ ऐसे ज़्यादा। भाई फोर्टी थ्री थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हैं, बट व्यूज़ दो तीन हज़ार, ऐसा क्यों भाई? ऐसा ही है यार, बीच में मेरी कॉन्टिन्यूटी पूरी टूट गई थी, मैं अच्छे से वीडियोस डालता था, बट बीच में बहुत ज़्यादा गैप आ गया, इस वजह से यार चैनल डेड हो गया। तो इसलिए अब फिर से ग्रो करने में लगा हुआ हूँ। जो लॉयल सब्सक्राइबर्स हैं वो तो जुड़े हुए हैं अभी तक, बट कुछ सब्सक्राइबर्स यूके आ चुके हैं तो उनको अब मेरी वीडियोस की ज़रूरत नहीं है, इसलिए वो नहीं देखते, तो इसलिए व्यूज़ वगैरह काफ़ी कम हो गए हैं। बट अब जो न्यू स्टूडेंट्स आ रहे हैं वो देखने लगे हैं, बीच में तो तीन सौ चार सौ व्यूज़ हो गए थे पर वीडियो। अब थोड़ा बहुत मैंने मेहनत करी है तो और थोड़े आएंगे। बस एक लास्ट क्वेश्चन और लेते हैं, फिर एंड करते हैं गाइस वीडियो। फिर मैं आपको elvish yadav को चाहता हूँ, पहले elvish yadav का बताता हूँ आपको। तो गाइस देखो, मैं गया था LONDON, वहां पे मैं गया था लेस्टर स्क्वायर, वहीं पे ही मैं, क्योंकि मैंने elvish yadav की और कटारिया की स्टोरीज में देखा, वीडियोस में देखा, वो उसी एरिया में घूम रहे थे ना, तो मैं चला गया वहां पे भाई एक्सप्लोर करने, ठीक है भाई। तो मेरे को वहां पे वहीं पे जाते ही दिख गए, और उनके साथ उनकी कोई और फ्रेंड थी, मतलब यहीं पे उनको एज अ सब्सक्राइबर ही मिली थी, तो बस ऐसी उनको मिली, ये नहीं कि भाई वो कोई Kirti थी या कोई थी, ऐसी अननोन ही थी। तो इसलिए मेरे को वो लड़की ने ही मना किया भाई मेरी आइडेंटिटी डिस्क्लोज मत करना, मतलब अब मैं क्या बताऊं यार, उसने मना किया और वो कोई Kirti वगैरह नहीं थी। जो Kirti है मैंने उसके बारे में देखा, उनका कोई कुछ उन्होंने ओपन किया वो दिल्ली में ही या फिर गुड़गांव में जहाँ पे थी वहीं पे थी, तो वो नहीं थी भाई, elvish yadav और कटारिया थे। वो मैं वीडियो बना रहा था तो इसलिए वो एकदम से उनका अचानक से सीन आया कि भाई ये कैसे ऐसे एकदम से कैसे कोई वीडियो बनाने आ सकता है, तो इस वजह से वो थोड़े शॉक्ड हो गए थे। बट एक बंदे ने मेरी रील कॉपी करके ही डाल दी, उसने कहा कि this blogger is talking, this YouTuber is talking elvish yadav, ये वो ऐसे करके बनाई। बट ऐसा कुछ नहीं है भाई, Kirti वगैरह कोई नहीं थी वो। फिर से बता दूं मैं आपको, जस्ट elvish yadav मैं और कटारिया मिले थे और मेरी फ्रेंड थी मेरे साथ, बस ऐसा कुछ भी नहीं था, कोई Kirti वगैरह नहीं थी। एलविशा फैंस जो भी जो भी फैंस हैं वो भाई अपना सब अपनी जगह पे रहो, कोई किसी को धोखा कुछ नहीं दे रहा, बस बात खत्म, ठीक है। मेरे को ये क्लियर करना था बहुत टाइम से, क्योंकि भाई मेरी वीडियो के नीचे कमेंट्स कमेंट्स कमेंट्स, वो लड़की कौन थी, वो लड़की कौन थी, ये आ रहे हैं भाई, वो लड़की ऐसी रैंडम थी, ठीक है। बता दिया फिर से मैंने आपको, अब बस बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब मैं यूके से कनाडा घूमने आया था, हैं, पीछे से यूनिवर्सिटी ने स्पॉन्सरशिप विड्रॉल कर दी। भाई इसके बारे में तो मेरे को नहीं पता यार, ऐसे कैसे यार विड्रॉल कर सकते हैं? या तो एक सर्टेन वो एक टाइम पीरियड देते हैं कि आप भाई इतने टाइम से ज़्यादा आप यूके से बाहर नहीं जा सकते हो, तो इस वजह से गाइज वो शायद स्पॉन्सरशिप विड्रॉल कर सकते हैं, या फिर उनको एक वैलिड प्रॉपर रीज़न देना पड़ता है कि भाई आप क्यों जा रहे हो, टूरिस्ट वीज़ा पे जा रहे हो, भाई एक दो हफ्ते भी काफ़ी होते हैं घूमने के लिए, या एक महीना भी। तो ये भाई ज़्यादा टाइम से होंगे, तो इस वजह से भाई यूनिवर्सिटी वालों ने होम ऑफिस वालों को बताया होगा, होम ऑफिस वालों ने कैंसिल कर दिया होगा। तो बस गाइज एंड करते हैं आज की वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी हो। बहुत से लोगों के क्वेश्चंस मैंने क्लियर किए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह पंद्रह क्वेश्चंस हैं, मतलब कुछ रिपीट भी हैं वो भी मैंने साथ में क्लियर कर दिए। तो पंद्रह क्वेश्चंस के आसपास मैंने आज लोगों के क्लियर कर दिए हैं। तो आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you for watching my video. Elvish Yadav और Kirti का भी आपको क्लियर हो गया आई होप। एंड करते हैं आज की वीडियो और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye guys, take care.